छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए डबल खुशखबरी निकल कर आ रहा है। डबल खुशखबरी की बात करें तो सबसे पहले माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने ऐलान किया था कि छत्तीसगढ़ में जो है शिक्षक के दस हज़ार पदों पर जो है आप लोगों के लिए सबसे बड़ी वैकेंसीज निकल चुका है और इसकी भर्ती प्रक्रिया भर्ती प्रक्रिया भी शुरू हो चुका है। ठीक इसी प्रकार आप सभी स्टूडेंट के लिए दस हज़ार वैकेंसीज के लिए ऐलान हो चुका है और आठ साल बाद आप लोगों के लिए जो है पचासी हज़ार शिक्षक भर्ती जो है निकला है। एक सितंबर से इसके लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं। इस बात को समझिए, इतने हाई लेवल पोस्ट आप सभी स्टूडेंट के लिए आया है जिससे आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए। और छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट जो बेरोजगार हैं, जो टीचर बनना चाहते हैं, अपनी बेरोज़गारी को दूर कर सकते हैं, क्योंकि पचासी हज़ार पोस्ट आप लोगों को मिला है और इसकी प्रक्रिया जो है एक सितंबर से लागू हो जाएगा, जिसमें आपके स्कूलों में पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन प्रधान शिक्षक व प्रधान अध्यापक होंगे नियुक्त। तो किस तरह से आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना है, किस तरह से तैयारी करना है जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए, तो सभी डिटेल्स इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाला है। तो बिना देरी किए वीडियो को देखते रहो। आपको हर एक जानकारी अप टू डेट मैं बताऊंगा कि सिलेबस क्या होता है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है, कितना सैलरी मिलेगा, कितना पैकेज मिलेगा और कौन-कौन से प्रोसीजर्स आपको जो है गुजरना पड़ेगा जिससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, और कौन-कौन से रुकावटें आपके एग्ज़ाम्स के तैयारी में सभी चीज़ों में जो है एक तरह से बोले तो कौन-कौन से रुकावटें आपका जो है बाधा उत्पन्न होगा। तो बीएड और deled वाले स्टूडेंट के लिए तो अच्छी खुशखबरी, एक सितंबर से आपका लागू हो जाएगा। पंद्रह दिनों का टाइम है, पंद्रह दिनों के बाद आपके पास ये सभी चीज़ें और फार्मूला जो है रूल आपका जो है पॉलिसी लागू हो जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है, अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स है इसे अच्छे से रेडी करके रख लीजिए और जब आप डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रख लेंगे तो आपका दस्तावेज जो है परीक्षण किया जाएगा। आपके सभी डॉक्यूमेंट जो है देखे जाएंगे, चेक किए जाएंगे, चाहे वो आपका टेंथ का मार्कशीट हो, ट्वेल्थ का हो, ग्रेजुएशन का हो, आपने बीएड किया है वो, ये सभी चीज़ें आपका जो है देखा जाएगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये भी चीज़ें आपका, और निवास जाति, ये प्रमाण पत्र आपका जो है ऑफिशियली चेक किया जाता है, देखा जाता है। तो यह तो भर्ती परीक्षा के संबंध में जो है बहुत बड़ी अपडेट आप सभी स्टूडेंट के लाया है। आठ साल बाद जो है शिक्षक बनने का मौका, पचासी हज़ार पदों पर जो है भर्ती होगा। तो आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह से सिलेबस होता है, एग्ज़ाम पैटर्न होता है, कौन-कौन से स्ट्रैटेजी आपको अपनाना है, सी जी व्यापम एग्ज़ाम्स को क्रैक करने के लिए आपको क्या करना है। क्योंकि आपको बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में सिर्फ दो ही एग्ज़ाम हैं, दो ही एग्ज़ाम्स जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। पहला क्या है, सभी लोग अवगत होंगे, कई लोगों को पता नहीं है। पहला है आपका सी जी पी एस सी लोक सेवा आयोग, सेकंड है आपका सी जी व्यापम।
आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होंगे जिनको पता नहीं है कि सी जी पी एस सी में कौन-कौन से पोस्ट होते हैं और सी जी व्यापम में क्या होते हैं। सी जी पी एस सी की बात करें तो सी जी पी एस सी के थ्रू आप जो है डी एस पी बन सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, आप डी सी पी भी बन सकते हैं, डिप्टी कलेक्टर बन सकते हैं, आर आई बन सकते हैं, फूड इन वो अलग में आ जाएगा, आप जो है सी एम ओ बन सकते हैं। बहुत सारे पोस्ट होते हैं, अधिकारी लेवल के पोस्ट आप, आप ये बन सकते हैं। वही व्यापम की बात करें तो व्यापम में आप हॉस्टल वार्डन बन सकते हैं, पटवारी बन सकते हैं और रिवेन्यू इंस्पेक्टर बन सकते हैं, मंडी निरीक्षक बन सकते हैं, आमीन पटवारी बन सकते हैं, जेल प्रहरी बन सकते हैं, टीचर बन सकते हैं, ट्रैफिक पुलिस बन सकते हैं, ये आईडीओ बन सकते हैं। ये सभी चीज़ें आप जो है व्यापम के थ्रू बन सकते हैं। तो किस तरह से आपको जो है एग्ज़ाम्स की तैयारी करना है, तो आपका सी जी पी एस सी व्यापम, तो किस तरह से आपको जो है दोनों एग्ज़ाम्स की तैयारी करना है। आप में से काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो क्या सोचते हैं, सर हम सी जी पी एस सी के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करें या फिर व्यापम की तैयारी। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बस दोनों के सिलेबस में थोड़ा सा बस आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, बाकी दोनों का सिलेबस जो है एक ही रहता है। ज़रूरी यह है कि आप कौन से एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं। जैसे आपको बताना चाहता हूँ, यदि आप सी जी व्यापम में पटवारी के एग्ज़ाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, अभी रिसेंट में पटवारी के एग्ज़ाम्स हुआ, पटवारी के एग्ज़ाम्स की तैयारी करना है और हॉस्टल वार्डन के, दोनों के सिलेबस जो है सिमिलर रहता है। थोड़ा सा मैथ्स में और उसमें कंप्यूटर का दस अंक आता है पटवारी में, तो वही हॉस्टल वार्डन में फिफ्टी मार्क्स के पचास अंकों के थोड़ा डिफरेंट रहता है, लेकिन सिलेबस आपका बिल्कुल सेम रहता है। तो दोनों का प्रिपरेशन आपका एक साथ हो जाएगा, तो थोड़ा सा सिमिलर रहता है आपका। तो इसी तरह से आपको दोनों को मेंटेन करके जो है स्टडी करना है ताकि आप लोगों को सिलेक्शन जो है हो जाए। तो वही बात कर लेते हैं हम किस तरह से और कौन-कौन से बुक्स आपको तैयारी करना है। तो सबसे पहले आपको रिक्वायरमेंट करना चाहता हूँ इंडियन हिस्ट्री के लिए, क्योंकि जब तक आप लोगों को इंडियन हिस्ट्री, भारतीय इतिहास के बारे में पता नहीं होगा, आपका एग्जाम्स क्वालिफाई नहीं होगा। तो इंडियन हिस्ट्री के प्रिपरेशन करने के लिए आपको जो है टू ट्रेजर ट्यूटोरियल्स का जो है इंडियन हिस्ट्री लेना है, जिससे आपके एग्ज़ाम की तैयारी जो है अच्छे से हो पाए। इसके साथ ही आपको बताना चाहता हूँ मैं कॉन्स्टिट्यूशंस के लिए संविधान जो आपके एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो कॉन्स्टिट्यूशंस के एग्ज़ाम के प्रिपरेशन करने के लिए आपको एम लक्ष्मीकांत की भारत की राज्य व्यवस्था लेना है, जिससे आपको कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में जो है डीपली नॉलेज मिल जाएगा। आपको एम लक्ष्मीकांत सर के बुक में इतने अच्छे से बेसिक से लेकर एडवांस हर एक चीज़ नॉलेज, जो भी चीज़ आप जानकारी पाना चाहते हो वो सभी जानकारी ए टू जेड आपको जो है मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि एक भी जानकारी मिस हो, सभी जानकारी आपको जो है बहुत अच्छे से जानकारी मिलेगा, जिससे आपका एग्जाम्स में बहुत अच्छे से नंबर आएगा। यदि आपका नंबर अच्छे से आएगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस बात को समझिए, एम लक्ष्मीकांत की भारत की राज्य व्यवस्था ले सकते हैं, साथ ही मैथ्स के लिए। तो आज के डेट में आपको बताना चाहता हूँ कि मैथ्स अभी उतना टफ नहीं रहा। पहले का मैथ्स बहुत टफ था कि मैथ्स है, मैथ्स है, गणित। अब गणित के क्वेश्चन से किसी को डर नहीं लगता, क्योंकि हमारे पास one, one of the most best book है, वो है हमारा डॉक्टर आर एस अग्रवाल का बुक। जी हाँ, जब तक हमारे पास डॉक्टर आर एस अग्रवाल का वस्तुनिष्ठ बुक है तब तक हम गणित के क्वेश्चन देखकर परेशान नहीं होंगे, घबराएंगे नहीं। तो doctor R S, R S Agarwal का बुक आप जो है ले सकते हैं, बहुत ही बेस्ट बुक होता है। इसके साथ ही रीजनिंग के लिए आप लॉजिक के लिए जो है अरिहंत का मास्टर रीजनिंग ले सकते हैं, जिसमें वर्बल, नॉन वर्बल, एनालिटिकल ये सभी जानकारी दिया रहता है, तो आप ले सकते हैं। तो इसी तरह से आपको कुछ स्ट्रैटेजी है, अच्छे से थोड़े से मेंटेन करके आपको जो है फॉलो करना है। यदि आप इसको अच्छे सिरे से फॉलो कर लेते हैं तो सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन सभी चीज़ें आपका हाथ में रहता है, बस आपको अच्छे से मेहनत करना है और यह नहीं सोचना कि मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मेरे को तुरंत रिजल्ट मिल जाएगा। तुरंत किसी को रिजल्ट नहीं मिलता, रिजल्ट उन्हीं इंसान को मिलता है जो सब्र रखता है। इस दुनिया में जिसने सब्र करना सीख लिया उसको जो है जो मांगेगा उसको सब चीज़ मिल जाएगा। कामयाबी एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन कामयाबी एक दिन ज़रूर मिलती है। आप लोगों ने सुना है ना? बस इस पर अमल कीजिए, फोकस कीजिए, तैयारी कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।